खेदी में एक बने बनाए धर्रे पर चलते रहने से उससे होने वाले फायदे का दारा सिमट जाता है जैसे हर क्षेत्र बे नई तकनीकों के और नए मैनेजमेंट के इस्तवाल से उसकी ख्षमता, मुतपादकता बढ़ती है उसी तरह खेती में भी नए तरीकों को अपनाना होगा तभी आप वक्त के साथ आए बदलावों के अनुरू आगे बढ़ पाएंगे ये सब नहीं करने की कारण ही कई किसान बढ़ती महगाई में खेती की बढ़ती लागत के अनुरू उनाफ़ा नहीं ले पाते और इसी घड़ते फायदे की बज़े से आज के कुछ किसानों का खेती से मो भंग हो रहा है और किसान परिवार खेती से मूँ फिरने लगते हैं इसके विप्रीत आज के इस हाइटेक दौर में कुछ किसान ऐसे भी हैं जो उसी जबीन पर खेती में बदलाव कर अपना दम खम दिखा रहे हैं ऐसे ही किसानों में एक हैं हर्याने के गुरुक शेतर के रहने वाले अजायप सिंग जिनोंने धान गेहूं के फसल चक्र में घटी आमदनी देखकर अपनी फसल में बदलाव किया पुरानी फसल की जगा उसमें केले की खेती की जाहिर है समाने तरीके से उन्हें अच्छा फाइदा नहीं होता इसलिए क्वालिटी वाली अच्छी उपच के लिए केले की इस खेती में टिशू कल्चर की G9 वेराइटी का चैन किया सही तक्रीकों का इस्तमाल किया जिसका नतीजा है उनके पौधों पर लगी हुई लंबी-लंबी केले की घौंदे हम दान की फसल लगाके दान की फसल से बहुत जाता दुखी होगे थे इसमें प्रुपरी इनकम नहीं होती हमने एक ट्रायल वेस पे दो एकड लगाया है जिसमें से हमें 100% शेवरुटी है भी हम कामियाब होंगे और हमारी जो इनकम है वो डबल होगी डबल से भी ट्रिपल होगी अजाइप सिंग कहते हैं कि एक एकड में करीब 1250 पौधे लगते हैं एक पौधे से औसतन 25 किलो फल मिलता है इस सरह उनको केले की एक एकड फसल से 300 कौइंटल तक उपज मिल जाएगी इस समय बाजार में केले का रेट 14-15 रुपे प्रती किलो है यानि 300 कौइंटल केले के फलों से उनने करीब 4 लाग की आमदनी होगी अजायब सिंग जी पताते हैं कि एक एकड केले की खेती में 1.5 लाग का खर्चाता है जिसे एक कौल आमदनी में से अगर घटा दिया जाए तो उन्हें 2-3 लाग का शुद मुनाफ़ा हो जाएगा वो भी केवल एक एक एकड से अजायब सिंग जी ने अभी 2 एकड में केले की खेती की है यानि 2 एकड से उन्हें 5-6 लाग की कमाई हो जाएगी इसमें मिनिमम अगर लगाएं सही सब कुछ रहा तो हमारा 300 कुवंटल पर एकड प्रोडक्शन निकल जाएगा जिसका आज का मार्किट का बाब है प्रोक्सिमेटली 15-14 से लेके 15-16 रुपई पर केजी का है कच्छे के लेका जिसमें से जो सुध हमारी इंकम होगी वो लगबग 4 लाख रुपई की होगी जिसमें से 1 लाख-7 लाख रुपई खर्चा निकाड के कम से कम 2 लाख डाई लाख रुपई हमें हर कीमद बे बचेगा अजाएप सिंग ने केले से अच्छी क्वालटी की भरपूर उपज लेने के लिए केले की तिश्यू कल्चर किस्म G9 को लगाया है अजाएप सिंग बताते हैं कि पौधे से पौधे की बीच की दूरी साड़े च्छे बाई साड़े पांच फीट रखी जाती है जिससे उनके पौधों का भरपूर विकासों और केले की क्वालटी वाली भरपूर उपज मिल सके यह G9 व्रेटी है शौरो टर्म की व्रेटी है जिसका आज वरड के अंदर बहुत अच्छा प्रोडक्शन है एक एकड में प्रोक्सीमेटली सड़े बारा सो पौधे लगे हैं जिसमें हमारी रो टू रो छे फुट की दूरी है और पलांट टू पलांट सड़े पांच फुट की दूरी है अजाइब सिंग जी पताते हैं कि पौधों की रोपाई के कुछ दिन बाद जब इसकी पगल से पुत्या निकलती है तो उन्हें भी समय समय पर हटाना पड़ता है जिससे की पौधे का सही विकास हो सके समय समय पर जरूरी पोशक तत्वों को देना चाहिए जिससे की अच्छी फसल मिल सके सिचाई और औरवरकों के लिए वो अपने खेतों में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम का इस्तमाल करते हैं वो बताते हैं कि नई तकनीकों का सहारा लेने से लागत कमाती है और इससे लाब का दारा बढ़ जाता है साथी केले की कौलिटी भी बहतर होती है दूसरी बात इसमें पानी अगर ड्रिप सिस्टम योज किया जाए तो पानी की बहुत बच्चेत है अजाइप सिंग बताते हैं कि उत्तरी हर्याना का मौसम केले की खेती के लिए अनुकूल है लेकिन दिसमबर बहिने में इसे सर्दी से बचाने के लिए थोड़ा पंदोबस करना जरूरी है हर दो बहिने बाद इनके पाथों की कटाई और चटाई होती रहती है वातावरण इसमें नॉर्मल रहता है यहां भी कोई वातावरण की प्रोब्लम नहीं है सिर्फ दिसमबर और जनवरी में जद हमारा टेंपरेचर लगबाग दो तीन चार डिगरी चला जाता है जैसे हम बार बार आलू को पाणी देते हैं इसी तरह इसको भी पाणी दें बार बार तो इसमें किसी भी तरह का कोई भी लोस नी होगा इस तरह केले की बागवानी में सही प्रबंधन अपना कर आप अपना मुनाफ़ा बढ़ा सकते हैं और साल भर की केले की खेती से लाखों की कमाई कर सकते हैं येरो रेपोर्ट, सी मीडिया झाल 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 झाल